Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर फोर का lecture number five, anti depressant drug, है ना। लास्ट लेक्चर एंटी एंजाइटी था और ये वाला क्या है, एंटी डिप्रेसेंट। कहीं ना कहीं चीजें मिलती जुलती है, लेकिन यहां पर क्या है, डिप्रेशन आ गया है, हमारी बॉडी डिप्रेस हो रही है, ठीक है। अब यहां पे अगर हम बात करें तो देखो यहां पे मैंने एक चीज रेफर की हुई है, ये वाला जो टॉपिक है एंटी डिप्रेसेंट। देखो मैं यहां पे इसलिए चीज रेफर करता हुआ चल रहा हूं क्योंकि हम लोगों का क्या है, आगे जाकर के एग्जिट एग्जाम भी आने वाला है, ठीक है। एग्जिट एग्जाम भी आएगा, वहां पे फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री अपने कोर्स में इंक्लूडेड है फर्स्ट ईयर में, ठीक है। तो जिन बच्चों ने ये लेक्चर मेरे देखे हैं या अगर बच्चे ये मेरा अभी देख रहे हैं, पहले लेक्चर नहीं देखे हैं, तो चैप्टर नंबर फाइव का जो मैं अपने हिसाब से बता रहा हूं, जो मैंने लेक्चर नंबर फाइव कराया था फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, ठीक है ना, वो किसके बारे में था, एंटी डिप्रेसेंट ड्रग के बारे में था। क्या होते हैं वहां पे हमने सारी बातें डिटेल में करी थी, ठीक है ना। तो वहीं से कुछ बातें मैंने वापस उठा के लेके आया हूं, क्योंकि उसको पढ़ लोगे और फिर इसको पढ़ लोगे तो वो एक साथ मर्ज होकर पढ़ाई हो जाएगी तुम्हारी, और तुम्हारा दोनों एक साथ क्या है, रिवीजन होता हुआ चलेगा, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का भी और इसका भी। तो जब फाइनल एग्जाम के बाद तुरंत जैसे मान लो दो तीन महीने में एग्जिट एग्जाम होता है, तो तुमको क्या रहेगा, उसके लिए बेनिफिट रहेगा, ठीक है। इस चैप्टर का लिंक, इस लेक्चर का लिंक मैं इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है ना। ये वाला जो लेक्चर है, तो डेफिनेशन नहीं, ये पूरा एंटी डिप्रेसेंट का लेक्चर था जो हमने फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में किया था, ठीक है। वहीं से वापस से उठा के लेके आया हूं, थोड़ा कंफ्यूजन रहता है बच्चों को, तो इस बात को वापस बताता हूं डिप्रेशन होता क्या है, ठीक है ना। कुछ लोगों को कई चीजों से घबराहट होती है, कुछ चीजों को कई लोग, आ, कुछ लोगों को कई चीजों से घबराहट होती है, किसी एक चीज पर उनका कंट्रोल नहीं रहता है, कई बार क्या कंट्रोल नहीं रहता है। ये एक मानसिक स्थिति है जब आप खुद को हेल्पलेस, बेबस, आप हेल्पलेस हो जाते हैं कि यार अब कुछ नहीं कर सकता मैं, ठीक है ना, महसूस करते हैं। इसे एंजाइटी कहते हैं कि यार बस हो गया, मैं इससे ज्यादा नहीं बढ़ पाऊंगा, बस ये हो गया हेल्पलेस, बात समझना। लेकिन जब आप होपलेस महसूस करने लगते हैं कि यार बस इस बार तो अब इतना नहीं हो पाएगा, अगली बार देख लेगा, मैं अगली बार पास हो जाऊंगा, लेकिन होपलेस, यार मैं कभी पास ही नहीं हो पाऊंगा, ये हो गया होपलेस कि यार मैं कभी भी नहीं कर पाऊंगा ये, that is hopeless. ये चीज लेके आती है डिप्रेशन। हाँ, हेल्पलेस क्या है कि अरे यार इस बार बीमार हो गए थे या इस बार ये कंडीशन फंस गई थी इसलिए नहीं बढ़ पाए, बात बाकी इस बार नहीं हो पाए तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम मैं पक्का कर दूंगा मैं, तो वो हो गया हेल्पलेस। प्रेजेंट टाइम पे हेल्पलेस हो लेकिन होपलेस नहीं हो, ठीक है ना। तो हेल्पलेस और होपलेस दोनों में डिफरेंस है। तो जब आप होपलेस हो जाते हो, बस यही होता है डिप्रेशन महसूस करने लगते हो, यानी कि आप अपने भविष्य से उम्मीद खो बैठते हैं, तो इस मनोस्थिति को डिप्रेशन कहते हैं। ये बात मैंने इसलिए वापस इसलिए रिपीट करी है क्योंकि जरूरी भी है। आप लोग, ठीक है ना, हेल्पलेस अक्सर इंसान हो जाता है, होपलेस कभी लाइफ में नहीं होना है, किसी को भी नहीं होना है, ठीक है ना, ठीक है। डी फार्मा के लिए तो हम हैं यहाँ पर, बात बाकी अपनी जो भी कोई तुम्हारी लाइफ में तुमको कोई प्रॉब्लम है, अपने दोस्त वगैरह से, पेरेंट्स वगैरह से शेयर करें, ठीक है। होपलेस कभी नहीं होना है, बिल्कुल एकदम अपने आप से प्रॉमिस करेंगे कभी कोई भी होपलेस नहीं होगा, ठीक है। अब होता क्या, हमारा मूड देखा होगा ना, जब हम बहुत ज्यादा खुश होते हैं तो हमारे दिमाग में कुछ केमिकल्स निकलते हैं बहुत ज्यादा से, ठीक है ना। मैंने लास्ट जब फर्स्ट ईयर पढ़ाया था तब भी इन केमिकल का जिक्र किया था, ठीक है। और ये केमिकल का लेवल जैसे डाउन होता है वैसे हमारा क्या है, डिप्रेशन में आ जाते हैं। तो जैसे कि हम लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं तो सुना होगा एक केमिकल होता है डोपामाइन, जिसको कई बार हम लोग, तुम लोगों ने लव केमिकल के नाम से भी सुना होगा कि जब प्यार होता है तो बहुत ज़्यादा मात्रा में निकलता है, जिसकी वजह से भूख प्यास फिर हमको नहीं लगती है। अब सारा खेल इन्हीं तीन केमिकल का है, ठीक है ना। तो इमोशंस जो है इन तीन केमिकल पे टिके हुए हैं। अगर तुम्हारी बॉडी में डोपामिन लगा दिया जाए तो तुम खुश हो जाओगे, ठीक है। तो आओ देखते हैं, there are three basic molecule known as known chemically as monoamines. इनको हम लोग क्या कहते हैं, मोनोअमीन्स। अमीन्स जुड़े होते हैं इनके साथ, तो इनको मोनोअमीन्स कहते हैं। That are believe to involve in mood regulations. माना जाता है कि ये हमारे मूड को रेगुलेट करते हैं। कौन कौन है? डोपामाइन, नॉरएपिनेफ्रिन और सीरोटोनिन। क्लियर है? तो dopamine play a central role in decision making, motivation, arousal and signalling of pleasure and reward. Arousal मतलब एक तरह का एक्साइटमेंट है, प्लेजर और रिवार्ड, जो हमको खुशी मिल रही है, जो हमें एक तरह से गिफ्ट टाइप मिलने वाला है, उस चीज को लेकर जो हम लोग खुशियां मिलती हैं वो सब डोपामाइन की वजह से फील होता है। नॉरएपिनेफ्रिन इन्फ्लुएंसेस अलर्टनेस, जो हम अलर्ट रहते हैं। खुशी एक अलग चीज हो गई है, जब कोई मान लो हमको लगता है खतरा होने वाला, हम जो अलर्ट है, ठीक है। एंड मोटर फंक्शन, जो हमारे मोटर फंक्शन हाथ पैरों के होते हैं, and helps regulate blood pressure and heart rate in response to stress. और जब स्ट्रेस होता है तो ये बीपी और हार्ट को रेगुलेट करता है। मेनली क्या आ गया, ये अलर्ट पे आ गया, ठीक है। सीरोटोनिन क्या कर रहा है, the neurotransmitter whose role it is regulate mood, appetite, हमारी भूख, sleep, memory, social behaviour and sexual desire. ये सब चीजें कौन लेके आ रहा है, सीरोटोनिन लेके आ रहा है। इन तीनों का एक बैलेंस रहना चाहिए। अब देखो जो हमारा ये क्यों मैंने दोबारा से बता दिया, मैं चाहता तो डायरेक्ट लेक्चर का नाम लेकर छोड़ सकता था, क्योंकि इसके क्लासिफिकेशन जब हम करेंगे तो वहां पर, ठीक है, reversible inhibitor of molecule amine oxidase, serotonin, selective serotonin reuptake inhibitor, वापस से इनके नाम आने वाले हैं। तो ये तीन केमिकल हमें चाहिए हमारे न्यूरॉन्स के जो जंक्शन होता है, न्यूरो, न्यूरो ह्यूमरल ट्रांसमिशन पढ़ चुके हैं, है ना, जो हमारा न्यूरॉन होता है तो यहां पर ये केमिकल होने चाहिए, ये केमिकल यहां पर चाहिए चाहिए हमें, जिससे कि आगे एक्साइटमेंट बना रहे, ठीक है। तो देखो क्या कह रहा है, in people with depression the availability of these neurotransmitters, neurotransmitters पता है ना, in the brain is characteristically low. ये क्या हो जाता है, यहां पर इनका जो रिलीज होता है वो कम हो जाता है, ठीक है। Anti depressant work by increasing the availability of one और several of these neurotransmitter in different और डिस्टिंक्टिव वे। जो एंटी डिप्रेसेंट होते हैं वो किसी तरीके से यहां पर इन न्यूरोट्रांसमीटर का जो ऊपर के तीन पढ़े हमने उसका लेवल बना के रखते हैं, जिसकी वजह से आगे लगातार सिग्नल जाते रहता है और हमारा मूड क्या रहता है, एक्टिव रहता है। अब reversible inhibitor of molecule amine oxidase, इसके दो पार्ट होते हैं, एक ए होता है एक बी होता है। तो यहां पर हम ए वाला पार्ट रहते हैं तो इसको हम लोग कई बार रीमा भी बोल देते हैं, ठीक है ना। Reversible inhibitors of molecule मोनोअमीन ऑक्सीडेज, मॉलिक्यूल नहीं है, क्या है, मोनोअमीन ऑक्सीडेज, ठीक है ना। मोनोअमीन ऑक्सीडेज मैंने बताया था, ये तीनों के तीनों क्या है, मोनोअमीन ऑक्सीडेज होते हैं, है ना। <coughs> ये तीनों के तीनों क्या है, मोनोअमीन्स हैं। तो इनहिबिटर होते हैं, reversible inhibitors of monoamine oxidase A, इसको हम रीमा भी कहते हैं। सिलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर, जो सीरोटोनिन यहां पर आ गया है वो वापस से रीअपटेक नहीं होगा, यहां बना रहेगा। एटिपिकल, एटिपिकल मतलब इनका मैकेनिज्म थोड़ा सा अलग ही टाइप का रहता है। Then tricyclic anti depressant, इसके अंदर तीन साइकिल वाले कंपाउंड होते हैं। Then serotonin और नॉर एड्रेनलिन, नॉर एड्रेनलिन यही है हमारे पास, नॉर एपिनेफ्रिन जो है हमारे पास, नॉर एड्रेनलिन रीअपटेक इनहिबिटर, ठीक है ना। तो यहां पर इन दोनों को रीअपटेक को रोकेगा, यहां पर केवल सीरोटोनिन के रीअपटेक को, मतलब रीअपटेक मतलब यहां से केमिकल वापस नहीं जाने देगा। पूरा फुल डिटेल हमने पार्ट वन में, यानी कि D one pharmacy D pharma part one में लेक्चर नंबर फाइव और चैप्टर नंबर फाइव में हम लोगों ने इसको और डिटेल में डिस्कस किया था। तो मैं पूरा लेक्चर को मत देखना, लेकिन उसका स्टार्टिंग जरूर देखना, ठीक है ना। उसके बाद क्या तुमको यहाँ पर जो ये मेन मेन हेडिंग्स है ना, ये ये तुमको थोड़ी सी समझ में आ जाएंगी, ठीक है। अब यहां पर हमको क्या एग्जांपल्स, तो भाई मोक्लोबिमाइड, क्लोरजाइलिन, फ्लोक्साटीन, फ्लूवोजनिन, पैरोक्सिटीन, ठीक है ना, काफी सारे एग्जांपल है। कोई भी मैंने जैसे हमेशा बताता हूं जो आसानी से याद हो जाए, जो पढ़ने में आसान लगे क्लासिफिकेशन के पर्पज से। तो एक, दो, तीन, चार और पांच, ठीक है ना। जो पढ़ने में आसान लगे उसमें से दो दो एग्जाम्पल याद कर लेने, जरूरी नहीं है कि सारे याद करो, लेकिन हाँ सारे याद इसलिए करने हैं, जब क्वेश्चन आएगा तुम्हारे पास ऑब्जेक्टिव तो कैसा आएगा, सपोज ऐसे लिखा आएगा बिप्रोपियोन इज, ठीक है। अब ऐसा आ सकता है कि इस एंटी एंजाइटी एंटी डिप्रेसेंट तो, तो आसान हो गया, लेकिन अगर आ गया बिप्रोपियोन इज, जो टफ बनाने की बारी आएगी, is reversible inhibitor, is an anti depressant of category reversible inhibitor of MOA, selective serotonin reuptake inhibitor, atypical anti depressant, इस तरीके से आया, फिर थोड़ी सी क्या आएगी, दिक्कतें आएंगी। तो इसीलिए कोशिश करो अभी पहले दो दो याद कर लो, फिर धीरे धीरे उसको जब भी रिवाइज करो, जितनी बार रिवाइज करो दो दो ड्रग अपने बढ़ाते चले जाओ। क्लियर है बातें, हमेशा बताता हूं मैं ये चीज। अब फार्माकोलॉजिकल एक्शन देख ले जरा इसके, तो मेनली यहां पर क्या है, ट्राइसाइक्लिक के इफेक्ट ज्यादा देखने को मिलते हैं, तो उसी को हम लोग यहां पर डिस्कस कर रहे हैं। सीएनएस के ऊपर इफेक्ट क्या होता है, differ in normal individual and in the depressed. अगर एक नॉर्मल इंसान खाता है इसको तो उसके ऊपर अलग इफेक्ट देखने को मिलते हैं, एक डिप्रेस्ड इंसान खाता है तो उसके ऊपर एक अलग असर देखने को मिलता है। In normal individual it induces, induce मतलब बढ़ावा देता है, पेक्यूलियर क्लमसी फीलिंग, एक जैसे नहीं नींद सी है, सुस्ती जैसी है, टायर्डनेस थकान थकान से लगेगी, लाइट हेडेडनेस सर हल्का हल्का सा लगेगा, स्लीपीनेस नींद सी आएगी, डिफिकल्टी इन कंसंट्रेटिंग सही से फोकस नहीं कर पाओगे, एंड थिंकिंग सोच नहीं पाओगे, अनस्टीडी अनस्टीडी जाइट।
ओके, ठीक है। <coughs> तो ये सब चीज दिक्कत आती है। अनस्टेडी जाइट, यानी कि हमारा नॉर्मल चलने फिरने में भी दिक्कत होने लगती है, कोई नशा जैसा हो जाता है हमको एक तरह से। In depressed patient little acute effect are produced, है ना। एक्यूट इफेक्ट मतलब ये सारे ऊपर के इफेक्ट है वो ना के बराबर है, एक्सेप्ट सेडेशन, सेडेशन होता है थोड़ा बहुत, ठीक है ना। In the case of drug which have sedation property, वो भी उस केस में होता है जिन ड्रग्स के अंदर सेडेशन प्रॉपर्टी, यानी कि थोड़ा बहुत हमको जो डिप्रेस्ड पेशेंट है उनके अंदर हमको सेडेशन देखने को मिलता है। सेडेटिव और हिप्नोटिक पढ़ा है ना, तो वही वाला सेडेशन है ये, ठीक है। आगे आते हैं, ठीक है। सीएनएस था, autonomic nervous, autonomic nervous system के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा? Most TCA are potent anticholinergics. अब याद आ गया एंटीकोलिनर्जिक्स क्या होते हैं, तो देखो यही सारा इसका सारा खेल है जो स्टार्टिंग में चीजें पढ़ा दी गई हैं, ठीक है। एंटीकोलिनर्जिक, कोलिनर्जिक <clears throat> और इवन जो हम लोगों ने फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री पार्ट वन में पढ़ा था तब भी था। तो अगर तुम्हें इसका मतलब पता, बार बार इसका मीनिंग बताने से कोई मतलब नहीं है। तो तुम लोगों का काम बनता है कि जैसे ये वर्ड आया कि अरे यार ये तो अब तुम कहोगे सर ने नहीं समझाया, पहले कई बार समझा चुके हैं हम, ठीक है ना। तो अब तुम्हारा काम बनता है अगर भूल गए हो इसकी प्रॉपर्टीज तो फटाक से जाके यहाँ वीडियो पॉज करोगे और उसको जाके, या फिर वीडियो देख लो, लिख लो, कॉपी रखो कि हाँ इसको मेरे को रिवाइज करना है। तो क्या आ गया, पोटेंट एंटीकोलिनर्जिक, यानी कि एंटीकोलिनर्जिक वाले जो एक्शन है वो सारे करेगा यहाँ पर, ठीक है ना। कॉज जैसे कि dry mouth, blurring of vision, vision का धुंधलापन होना, कॉन्स्टिपेशन, कब्ज है, यूरिनरी हेजिटेंसी है, यानी कि टॉयलेट करते वक्त थोड़ी सी दिक्कत आती है, सही से होती नहीं है, एज ए साइड इफेक्ट, ठीक है। ये एएनएस के इफेक्ट आते हैं। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम की बात करें तो कार्डियो हार्ट वाले की बात करें तो functions are effect on cardiovascular functions are prominent, prominent मतलब काफी ज्यादा देखने को मिलता है। ऑकर एट थेरेपेटिक कंसंट्रेशन, यानी कि जो हम थेरेपेटिक कंसंट्रेशन यानी कि हम लोग दवा जो ठीक होने के लिए दवा जिस लेवल पे जितनी डोज खा रहे हैं उतनी डोज में हमें कार्डियोवास्कुलर के ऊपर काफी ज्यादा इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। And become dangerous in overdose, इसीलिए अगर ओवरडोज हो गई तो ये डेंजर हो सकता है। जैसे कि अपना क्या है, टकाईकार्डिया है। क्या होता है टकाईकार्डिया? टकीकार्डिया, ब्रैडीकार्डिया, हर बार ही बोलता हूं, पुराने वर्ड है, ठीक है, याद होने चाहिए। पोस्चुरल हाइपोटेंशन, ये एक नया वर्ड आ गया। पोस्चुरल हाइपोटेंशन क्या होता है? पोस्चुरल मतलब पोस्चर, ये वर्ड कमेंट करके बताओ मेरे को क्या है। टैकीकार्डिया और ब्रैडीकार्डिया बार बार आ रहा है, ठीक है ना। ओके, बता चुका हूं पहले मैं। पोस्चुरल हाइपोटेंशन, पोस्चुरल हाइपोटेंशन क्या होता है? जैसे मान लो आप कई बार आपने देखा होगा कि अचानक से बैठे हुए हो और एकदम से उठते हो तो चक्कर जैसा आता है। ये तो होता है कई बार कमजोरी से, लेकिन इसका एक साइड इफेक्ट है। अगर आप लेटे हुए हो, लेटे से बैठोगे तो हो सकता है चक्कर जैसा है, बीपी गिर जाए, हाइपोटेंशन है। या बैठे हुए बैठे से एकदम खड़े होते हो तो हो सकता है हाइपोटेंशन हो जाए, बीपी गिर जाए। ईसीजी चेंजेस, जो हमारा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होता है उसमें चेंजेस आ सकते हैं। कार्डियक एरिथमिया, एरिथमिया हो जाता है, रिदम बिगड़ जाता है, ठीक है ना। टैकीकार्डिया, हार्ट बीट बढ़ जाती है, ठीक है ना। और ब्रैडीकार्डिया, हार्ट बीट डिक्रीज हो जाती है। अब नेक्स्ट टाइम नहीं बताऊंगा, तैयार रहो। अब देखो ये एक चार्ट है, ठीक है, काफी सारी चीजें जो है अपनी यहां से केवल मैंने इसलिए लिया है क्योंकि इसका सिर्फ इसलिए बताना चाहता था मैं, इसका कोई याद करने का कोई पर्पज नहीं है, केवल समझाना है कि जो टीसीए का इफेक्ट जो है वो देखो हर एक ड्रग के जो टीसीए के अंदर कैटेगरी में ड्रग आते हैं उनका सबके इफेक्ट है, ठीक है, लेकिन जो बाकी के ड्रग्स हैं उनके इफेक्ट ना के बराबर है, है ना। यानी कि सिलेक्टिव सेरोटोनिन का देखो यहाँ पे नील है, ठीक है, थोड़े बहुत फिर यहाँ देखने को मिल जाते हैं, अदरवाइज यानी कि बाकी ड्रग्स में उतना इफेक्ट नहीं है फार्माकोलॉजिकल एक्शन जितना कि टीसीए का है। इसीलिए मैंने बताया कि हम लोग यहाँ पर टीसीए का ही पढ़ते हैं, तो pharmacology, फार्माकोलॉजिकल एक्शन में इसी के बारे में लिखोगे काम चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरह से देखा रखा है कि सेडेशन, एंटी मस्करैनिक, अब मस्करैनिक, मस्करैनिक एक्शन है ना, याद है अल्फा बीटा रिसेप्टर, मस्करैनिक चीजें याद आ रही हैं कुछ, हाइपोटेंशन, कार्डियक एरिथमिया, ठीक है ना। मस्करैनिक लेके ये नहीं यहाँ पे मैं मस्करैनिक एक्सप्लेन करता फिरूंगा, जाओ जाकर के देखो मस्करैनिक कहाँ पढ़ा था, क्या समझाया था। सीजर प्रेसिपिटेशन, सीजर प्रेसिपिटेशन का मतलब होता है सीजर्स के लक्षण बढ़ सकते हैं, ठीक है ना। डेली डोज दे रखी है, ये चाहो तो याद रख सकते हो, डोज में काम कर जाएगा तुम्हारा, ठीक है। ये चार्ट याद करने की जरूरत नहीं है, केवल समझाने के लिए था कि टीसीए में ही हमें फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट ज्यादा देखने को मिलते हैं। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। Now dose, dose तुम्हारे मनपसंद की जो तुम्हें याद करनी है, जैसे मोक्लोबिमाइड डोज 150 mg, BD या टीडीएस मैक्सिमम 600 mg per day हो सकती है। इमिप्रामीन है, एमिट्रिप्टिलिन है, <clears throat> रिबॉक्सिटीन है, फ्लुक्सोटीन है, सर्टालिन है, ठीक है ना, और टेनापेंटिन, ठीक है। तो डोज मैंने जैसे बताया लिख लोगे, लास्ट लेक्चर में बताया था कि नाम लिख लोगे, उसके आगे डोज लिखोगे, फिर कंपेयर कर लोगे कि एक नॉर्मल डोज कहाँ जा रही है। जैसे हम देख सकते हैं डेढ़ सौ पचहत्तर, जरूरी नहीं कि सारी डोज याद रखो, जैसे पचहत्तर है, डेढ़ सौ है, इसकी पचहत्तर है, और जैसे ये मान लो पचास है, तो क्या हो गया पचास पचहत्तर डेढ़ सौ, है ना। याद रखना आसान रहता है हमको, पचहत्तर का दुगना एक सौ चालीस है तो डेढ़ सौ के आसपास आ गया, पचास पचहत्तर डेढ़ सौ। तो चीजें ऐसी निकाल के रखोगे जी कि जब जनरल कोई ज्यादातर क्वेश्चन क्या आएगा, बहुत ज्यादा संभावना जनरल आएगा, क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे आने की संभावना बहुत कम है कि भाई ऐसा बता दो कि एमोट्रिप्टिलिन का एग्जैक्ट डोज बता दो, ऐसा आने की संभावना बहुत कम है। और अगर ऐसा आएगा भी तो एक दो क्वेश्चन होंगे, उन एक दो क्वेश्चन के चक्कर में हम लोग, ठीक है ना, अपना, अ, उसको खराब नहीं करेंगे, क्या कहते हैं <clears throat> कि इन एक एक को याद करने के चक्कर में ना बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है ना। अस्सी नंबर का पेपर आएगा, उसमें से मान लो अस्सी में से दो चार पांच नंबर का अगर ये सारा निकल भी जाता है वन मार्क्स में तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जो लोग याद कर सकते हैं वो लोग welcome है, वो लोग याद करें, मैं ये नहीं कह रहा कोई याद मत करो। जिन बच्चों को लगता है कि यार इनमें टाइम बहुत ज्यादा वेस्ट होगा, ये बातें जो बताता हूं मैं कि इनको छोड़ सकते हो, ऐसा कर सकते हो, ये उन बच्चों के लिए है जो कम पढ़ के बस पास होने के लिए पढ़ रहे हैं। और जो बच्चे पूरा डिटेल जाना चाहते हैं, अच्छे से पढ़ सकते हैं, वो लोग पूरा पढ़ें, उनके लिए मैं कभी भी सिलेक्टिव होने के लिए बात नहीं करता। मैं जो बच्चों के पास कंडीशंस हैं फैमिली है, वर्क है, जॉब है या कुछ और चीजें हैं जहां पे वो लोग फंसे हुए हैं, बहुत कम पढ़ते हैं, केवल सिर्फ पास होना चाहते हैं। ज्यादातर मेरी बातें उनके लिए होती हैं कि ये सब छोड़ सकते हो, इतना इतना कर लो। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं, नाउ इंडिकेशन। अब इंडिकेशन क्या है? एंडोजिनस मेजर एक तरह का डिप्रेशन, एक तरह का ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, एक काम को बार बार करता रहता है इंसान, है ना। अब जैसे कि देखा होगा, आ, कौन सी मूवी थी, एक मूवी में था कि उसे ऑब्सेसिव है ना, सफाई, मतलब कहीं बैठेगा तो उसे तुरंत साफ करेगा, हाथ हल्का सा भी गंदा होगा तुरंत साबुन से धुलेगा। तो ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, कोई एक काम है तो सफाई करता ही रहता है दिन भर, ठीक है ना। अब जैसे मान लो मैं यहाँ पर हूँ, अब वहां पे अस्सी लिखा है, अगर मुझे होगा ना तो पहले मैं इस अस्सी को ऐसे मिटा दूंगा कि भाई हाँ अब बोर्ड साफ हो गया, अच्छा ये भी लिखा हुआ है इसको ही मिटा दूं। तो सफाई, एक सफाई का उदाहरण दिया मैंने। तो जो काम करेगा बंदा करता रहता है, ठीक है। ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, इसको पहले भी समझा चुका हूं। एंजाइटी पढ़ चुके हैं, न्यूरोपैथिक, न्यूरोपैथिक पेन जो नर्व्स के हमारे पेन होते हैं, ठीक है ना। Attention deficit hyper activity disorder in children, बच्चों में क्या होता है अटेंशन डेफिसिट, जिन बच्चों का अटेंशन प्रॉपर नहीं होता तो उनके अंदर एक डिसऑर्डर क्रिएट होता है। जनरली देखा होगा तुम लोगों ने कि बच्चों को अगर ध्यान ना दो, है ना, जब देखा होगा चार लोग बड़े लोग बात करते हैं तो बच्चा कुछ ना कुछ एक्टिविटी करता है कि ध्यान खींचने के लिए, वो एक नॉर्मल सी बात है। लेकिन जब वो डिसऑर्डर में बदल जाए फिर दिक्कत आती है, तो वहां पर हम इसका इस्तेमाल करते हैं इन दवाइयों का। प्री मैच्योर इजैकुलेशन है ना, during sexual intercourse premature ejaculation हो जाता है तो उस केस में इसका इस्तेमाल करते हैं। स्मोकिंग सेसेशन है ना, स्मोक जब छोड़ते हैं तो एक हुड़क सी लगती है, पी लें पी लें पी लें, उसको कम करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इन्यूरेसिस आ गया, माइग्रेशन आ गया, प्रूराइटिस आ गया, ये सब क्या हमारे पास माइग्रेन दर्द होता है, प्रूराइटिस क्या अपने पास एक तरह का इन्फेक्शन है, और यूरेसिस, इन्यूरेसिस है ना, जो अपने यूरिन से लेकर प्रॉब्लम रहती है। तो ये सब क्या है हमारे पास इंडिकेशन है जहां पे हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Then contra indication, hyper sensitivity, again मैंने बताया अगर ड्रग को लेकर के हाइपर सेंसिटिव है, रिएक्शंस करता है बॉडी, प्रेगनेंसी है, लैक्टेशन है, ग्लूकोमा है, अस्थमा है, हेपेटिक और रीनल डिजीज है, जनरल रहता है ये बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया, ठीक है ना, also called prostate gland enlargement, ये सुना होगा तुम लोगों ने, जब प्रोस्टेट ग्लैंड हमारी क्या होती है, इनलार्ज हो जाती है, तो इस केस में हम लोग इसको इस्तेमाल करने से बचते हैं, या फिर समझ लो कि दिक्कत होती है कई बार इस्तेमाल करने से, ठीक है। ओके, तो ये था हमारा लेक्चर डिप्रेशन के बारे में। तो करना क्या है, क्लासिफिकेशन और फार्माकोलॉजिकल एक्शन थोड़ा ज्यादा देखने हैं, इंडिकेशन, डोज अपनी मनपसंद कोई भी याद कर लेनी है, ठीक है। कॉन्ट्रा इंडिकेशन लगभग सब में सेम सेम है, डेफिनेशन तो बस हेडिंग याद कर लो तो डेफिनेशन याद हो जाती है। तो चीजों को थोड़ा सा स्मार्ट वर्क, स्मार्ट वर्क करें, गधे वाला काम ना करें कि बस रट रहे हैं बैठ के, स्मार्टली पढ़ें, ये चीजें दिमाग में सेट हो जाए, और पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, प्रॉब्लम आए तो कॉल करो। Okay, all the best.